नमस्कार दोस्तों, Hindi ChessBase India channel पर मैं niklesh jain आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, करीब करीब दो दिन हो चुके हैं जब हमने भारतीय टीम ने ऑनलाइन शतरंज ओलंपियाड जीता था। तब से लेकर अब तक जो है हम लगातार इंटरव्यूज़ भी लेकर के आ रहे हैं खिलाड़ियों के, हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी आपको दिखाई और लगातार हम इस पर काम कर रहे हैं। लेकिन पोलैंड के खिलाफ मुकाबले से एक ऐसा मुकाबला था जो कवर करना रह गया था और वो मुकाबला था Viswanathan Anand जी का जॉन डूडा के खिलाफ जीतना। ये जीत बेहद खास थी, वो इसीलिए भी खास थी क्योंकि आ, आ, ये जीत इस ओलंपियाड में Viswanathan Anand जी की पहली जीत थी, क्योंकि इसके पहले के काफ़ी सारे उनके मुकाबले ड्रॉ हो गए थे। भारतीय ओलंपियाड टीम में Viswanathan Anand जी का होना ही एक बहुत बड़ी घटना थी। क्यों? क्योंकि हमने कभी नहीं सोचा था कि Praggnanandhaa और निहाल के साथ किसी एक टीम में या वंतिका या दिव्या के साथ किसी एक टीम में Viswanathan Anand जी खेलते हुए नजर आएंगे। तो ये अपने आप में एक अनूठी घटना थी। दूसरी कि भले ही Viswanathan Anand जी ने इस टूर्नामेंट में कोई बहुत ही एक बहुत सारे मुकाबले ना जीते हों, लेकिन उनका होना ही टीम में एक बड़ी बात थी और यही बात बाकी खिलाड़ियों को बहुत प्रेरित कर रही थी। इन सब के बावजूद हम ये भी जानते हैं कि ऑनलाइन चेस में वो इतने एक्सपर्ट नहीं हैं, उन्होंने हमेशा ऑन द बोर्ड चेस ही खेला है और उसी में जो है वो महारत रखते हैं, बट इसके बावजूद उन्होंने ऑनलाइन चेस में खुद को ढाला। अब बात करते हैं इस मुकाबले की जो कि जॉन डूडा के खिलाफ खेला गया। दरअसल जब ये मुकाबला जॉन डूडा के खिलाफ Viswanathan Anand जी ने जीता, उससे पहले ही टीम की जीत तय हो गई थी, लेकिन आनंद जी क्योंकि पिछले राउंड में जॉन डूडा से हार चुके थे, इस राउंड में जीत के लिए बहुत ज़्यादा प्रयास करते नजर आए और इस जीत का प्रभाव ये पड़ा कि जैसे ही उन्होंने इस जीत को जीत मैच को जीता था, मुझे बिल्कुल लग रहा था कि अब भारतीय टीम जो है वो आर्मागेडन भी जीतेगी और फाइनल में भी जो है खिताब हासिल कर सकती है, क्योंकि आनंद जी के जीतने से टीम पर वो है एक अलग ही प्रभाव पड़ा। तो आइए देखते हैं इस मुकाबले को, क्या कुछ हुआ, कितने उतार चढ़ाव हुए और आ, कैसे Viswanathan Anand जी ने ऑनलाइन ओलंपियाड में जॉन डूडा जैसे खिलाड़ी को, जो कि पूरे टूर्नामेंट में नहीं हारा था, उसको हराते हुए जीत हासिल की। तो आइए देखते हैं इस मुकाबले को, क्या कुछ हुआ इस मुकाबले में। डी फोर से शुरुआत हुई, D four, knight F six, C four, E six, knight C three, bishop B four. तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर निम्जो इंडियन में रूबिनस्टाइन वेरिएशन जो है मेन लाइन यहाँ पर खेली जा रही है। ओके, ई थ्री खेला जॉन डूडा ने, कासल किया Viswanathan Anand जी ने, bishop D three, D five centre को लेते हुए यहाँ पर, और knight F three, D into C four, so bishop into C four and now C five. Actually में अगर आप देखोगे तो शुरुआत से Viswanathan जी आनंद जी ने एक बहुत ही एक्टिव लाइन यहाँ पे चुनी है, जहाँ पर उनके मोहरे जो है तेज़ी से बोर्ड पर आ रहे हैं। लेकिन फिर भी आपको हमेशा याद रखना होता है कि Kings Indian sorry Nimzo Indian में वाइट हमेशा एक स्ट्रॉन्ग सेंटर जो है वो गेन कर ही लेता है। तो उसका मुकाबला जो करना है उसके लिए आपके पीसेस को बहुत एक्टिव होना चाहिए। अब देखिए ए थ्री, सो आपको डिसाइड करना है, बिशप तो वापस आ नहीं सकता, तो एक बिशप आपका यहाँ पे जाता है, B C three, B C three, और एक पॉन जो है वो सेंटर के टुवर्ड्स आता है। अब ये जो दो तीन चार पॉन हैं ये मिलकर के वाइट के लिए एक बहुत ही अच्छा सेंटर देने का काम करते हैं, लेकिन बदले में ब्लैक के पास क्या होगा वो देखते हैं। Okay, queen C seven, bishop E two. अब क्वीन सी सेवन एक थ्रेट है सी इंटू डी फोर का, आप देख सकते हो कि अगर ये पॉन हटेगा तो आपके बिशप पे प्रॉब्लम आएगा। और दूसरा ये बिशप का सही स्क्वायर है भी नहीं, क्योंकि बिशप इस डायगोनल में ज़्यादा कुछ करता नहीं है, तो बिशप को एनीवे जो है वो वापस जाना ही पड़ता है। तो बिशप ई, यहाँ पे बिशप ई टू गए, B six, castle, bishop B seven, knight E five. Knight E five का पर्पस क्या है? नाइट ई फाइव का पर्पस डेफिनेटली यही है कि इस पॉन के हटने से अब ये पॉन जो है वो और भी एक्टिव होंगे और ये नाइट जो है वो ऊपर की तरफ स्पेस लेने के लिए, स्क्वायर कंट्रोल करने के लिए तैयार। Okay, knight C six, so knight into C six, queen into C six, यहाँ पे Viswanathan Anand जी ने खेला और यहाँ पर खेलते हैं एफ थ्री। एफ थ्री एक ऐसा मूव है जो आपके क्वीन और बिशप की जो बैटरी है इसको एक कमज़ोर करता हुआ नजर आता है। आनंद जी ने खेला रुक एफ बी एट और इस पोजीशन तक आते आते हम बिल्कुल क्लियर थे कि आनंद जी का पोजीशन काफ़ी कंफर्टेबल हो चुका है, लेकिन जीतने के लिए आपको हमेशा कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा चाहिए होता है और वो एक्स्ट्रा आपको बैलेंस हासिल करने के लिए कुछ ना कुछ बोर्ड पर अलग काम करना पड़ेगा। और अब यहाँ से बात देखिए Viswanathan Anand जी के काम, वो जो उनके आइडियाज़ हैं वो शुरू होते हैं। बिशप बी टू खेला अपोनेंट ने। ये बात भी याद रखनी है कि अगर पोजीशन कभी ओपन हो जाएगी तो ये जो दो बिशप हैं ये बिशप काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। ओके, तो अब आनंद जी ने यहाँ पे खेला नाइट डी फाइव। ओके, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग मूव था। जब उन्होंने नाइट डी फाइव खेला तो हम लोग यही सोच रहे थे, जितने भी लोग देख रहे थे कि फिलहाल इसका क्या आइडिया हो सकता है, नाइट को कहाँ पे ले जाने का प्रॉब्लम है, क्योंकि बहुत जल्दी तो ई फोर जैसा मूव आ सकता है। लेकिन आनंद जी के दिमाग में देखिए ऑलरेडी आइडिया तैयार था कि नाइट को कहाँ पे लेके जाना। उन्होंने ऑलरेडी तैयार किया हुआ था कि आने वाले समय में वो खेलेंगे बी फाइव, नाइट जाएगा बी सिक्स पे और उसके बाद नाइट ए फोर पे जा करके इस बिशप के खिलाफ जो है वो काम करेगा। क्योंकि अभी फिलहाल अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे ई थ्री पे अटैक हो रहा है, तो इसको बचाने के लिए आपको एक टेम्पो तो मिल ही रहा है। सो क्वीन डी टू और बी फाइव खेलने का मौका मिल जाता है। ई फोर आना ही था, so knight B six, rook F D one and knight A four. तो वाइट के पास एक बहुत अच्छा सेंटर है यहाँ पर, बट उसका एक ही प्रॉब्लम है कि उसका ये जो बिशप है वो अच्छा काम नहीं कर पा रहा है और अभी भी उसके पास एक, एक ए थ्री की वीकनेस तो हमेशा रहेगी ही रहेगी, जबकि ब्लैक के पॉन स्ट्रक्चर में कोई ऐसी वीकनेस जो नहीं है जो कि खुल के सामने आ रही हो। तो यही कंपनसेशन है।
रुके बी वन खेला, तो अभी आनंद जी नाइट बी टू भी इसीलिए नहीं मारा क्योंकि वो नाइट जो है वो ज़्यादा अच्छा है उस बिशप से। ए सिक्स खेला, बी फाइव को स्ट्रेंथ किया और जैसे ही उन्होंने बिशप ए वन खेला तो अब देखिए ये क्लियर हो गया कि ये बिशप इतना अंदर चला गया है कि अभी इसको वापस आने में बहुत समय लगेगा, लाना भी पड़ेगा तो ऐसे ये घुमा फिरा के लाना पड़ेगा इस डायगोनल के आसपास। ओके, और सी थ्री पे एक वीकनेस, तो आनंद जी ने क्या किया, सी फोर पुश कर दिया और सी थ्री की वीकनेस को फिक्स कर दिया। अभी ए थ्री की वीकनेस भी फिक्स नज़र आ रही है, बिशप थोड़ा ख़राब नज़र आ रहा है और जैसे ये पॉन आगे बढ़ा है उससे ये भी क्लियर हो गया कि ये जो रुक है वो इस फाइल पे कुछ ज़्यादा कुछ इसको करने नहीं मिलने वाला है। ओके, तो अब वाइट की स्ट्रेंथ क्या है, सेंटर के आसपास, तो वाइट ने खेला क्वीन एफ फोर। आनंद जी ने यहाँ पर एक बहुत ही रिस्की टाइप का और बहुत ही इंपॉर्टेंट मूव खेला एफ फाइव। ये मूव बहुत खास इसीलिए है कि ये बताता है कि वो इस मैच में जीतना चाहते थे। अगर आनंद जी सॉलिड खेलना चाहते तो यहाँ पर कुछ भी वो नॉर्मल खेल सकते थे, लेकिन वो जीतना चाहते थे और इसीलिए उन्होंने ये इंपॉर्टेंट मूव खेला। यहाँ पे ये भी समझना ज़रूरी है कि फिलहाल ये जो दो पीस है वो बोर्ड पर आ नहीं पा रहे हैं इस तरफ, तो आनंद जी के जो पीसेस है धीरे धीरे देखिए, और उनको ये वाला जो स्क्वायर है आनंद जी को चाहिए, क्यों, नाइट के लिए चाहिए। तो अभी देखिए क्योंकि नाइट ने अपना काम उधर पूरा कर दिया है। सो ई इंटू एफ फाइव, तो rook F eight good move, pawn को पिन किया, मार नहीं सकते, क्वीन मर जाएगा। सो अपोनेंट ने खेला रुक ए ई वन, अभी तो अपोनेंट को बिशप भी हटाना है, तो ये सब काउंट कर चुके हैं कि ये, ये जिसको बोलते हैं टेम्पो, सब काउंट कर चुके हैं कितने अपोनेंट को चालें अभी खर्च करनी होंगी। तो उतनी देर में हमारा नाइट वापस आ जाएगा, knight B six B D one, तो फिर टेम्पो के साथ क्वीन पर अटैक करते हुए knight, queen D two, so E into F five. ये पोजीशन भले ही अभी भी इक्वली आप बोलेंगे, एनालाइज करेंगे, लेकिन आनंद जी जितना एक्टिव खेल रहे थे इस गेम में, जिस तरह से नाइट डी फाइव फिर ए फोर तक जाता है, फिर ट्रैवल करके आता है और फिर ये सारे मूव रोक एफ एट और ये सब टाइमिंग्स देखना कि कब कब अपोनेंट को टाइम लगेगा, इस सब में आनंद जी बहुत अच्छे से खेल रहे थे। मतलब पंद्रह मिनट का गेम था, याद रखिएगा। क्लासिकल होता तब तो बहुत सारी बातें हो, आनंद जी और खतरनाक होते हैं, हम सभी जानते हैं। ओके, बिशप सी टू। अब अपोनेंट के पास यहाँ पे क्या प्लान है डूडा के पास कि किसी भी तरीके से इन बिशप को जो है वो गेम में लेके आना है, इन दोनों बिशप को अच्छे से। ओके, और दोनों रुक को। तो अभी आनंद जी ने खेला क्वीन डी सिक्स, तो किस पे कंट्रोल किया, ये इस स्क्वायर पे कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी था क्योंकि अगर वाइट को एफ फोर मिल जाता तो ब्लैक के बहुत सारे प्लान जो है वो डिस्टर्ब भी हो सकते थे फ्यूचर में। तो ई फाइव के स्क्वायर को भी हमको जो है ज़्यादा ओवर कंट्रोल नहीं देना है वाइट को। तो अब उन्होंने खेला बिशप बी टू, तो आनंद जी ने खेला बिशप सी सिक्स। ये इंपॉर्टेंट मूव क्यों है, इनडायरेक्टली ये ए फोर को रोकता है। दूसरा, कभी भी इस बिशप को गेम में आना होगा तो एक्चुअली में उसको आना इसी तरीके से पड़ेगा। तो ये बिशप सी सिक्स जो है ये फ्यूचर की तैयारी है। रुक ई फाइव ये आना ही था, तो आनंद जी ने इमीडिएटली खेला यहाँ पे एफ फोर ताकि कंट्रोल रखा जाए बोर्ड पर और ई थ्री का स्क्वायर है जो वो नाइट के लिए हासिल किया जा सके। Rook B E one, so knight E three. यहाँ पे बिशप सी वन खेला आपने, जो पीस जो आखिरी पीस है नहीं खेल रहा उसको बोर्ड पे लेके आते हैं। आनंद जी ने खेला रुके ई एट, क्वीन एफ टू हटा, क्योंकि यहाँ पे आप आ, कोई ऐसे टेम्परेरी मूव नहीं खेल सकते। मैं जैसे नॉर्मली बता रहा हूँ, जैसे बिशप बी वन तो क्या होगा, नहीं सॉरी बिशप बी वन नहीं, इसी के लिए तो थ्रेट है, समथिंग लाइक एच थ्री। तो यहाँ पे क्या होगा कि रुक इंटू ई फाइव और आप पॉन से मारोगे तो क्वीन टेक, और ये थ्रेट है एक्चुअली में, तो वो भी बिशप को ही वो पीछे नहीं ले जाना चाहते थे, तो उन्होंने यहाँ पे क्वीन हटा लिया उस थ्रेट से हटते हुए।
रुक ई एट, सो क्वीन हटा लिया। नाउ आनंद जी ने वापस नाइट डी फाइव खेलते हुए सी थ्री की वीकनेस को एक बार फिर से एक्सप्लोइट किया। ये बात समझ लीजिए कि ये बिशप बैड बिशप है और ये एफ फोर पे पॉन आने से बिशप अभी भी बाहर नहीं आ पा रहा है और आनंद जी इसी पॉन और इसी सब के खिलाफ खेल रहे हैं। तो अब देखिए इसके आगे क्या होता है। उन्होंने खेला बिशप बी टू, आनंद जी ने खेला rook into E five, D into E five, now queen E six. Okay, queen E six ना तो आपने एक तो इस पॉन को तो यहाँ पर होल्ड कर ही दिया है। दूसरा आनंद जी का एक फ्यूचर में आइडिया जो हो सकता है वो ये हो सकता है कि यहाँ पर इस तरह से भी आक्रमण किया जा सकता है। नाइट ई थ्री भी वो जाने के लिए तैयार हैं वापस, और नाइट ई थ्री अगर आप जाएंगे क्वीन डी सिक्स के बाद, अभी आप देखिए तो एक और ये है कि नाइट जाएगा तो ये पॉन भी फिर बचेगा नहीं। तो यहाँ पर बहुत सोचने के बाद जॉन डूडा ने पॉन देने का निश्चय किया। उन्हें बिशप सी वन खेला और उनको लगा कि नाइट अभी ई थ्री पे आएगा तो हम उसको मार सकते हैं। सी थ्री पे अगर आप मारते हैं तो क्या होगा वो आपको अगली चाल में दिखेगा। तो आनंद जी ने यहाँ नहीं मारा, बिशप ई एट खेला, तो बिशप ई फोर खेला जॉन डूडा ने, तो अब आनंद जी ने नाइट इंटू सी थ्री मारा। और ये डूडा इसीलिए दे रहे थे क्योंकि उनको बिशप इंटू एच सेवन उनके पास था और वो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते थे अपने, जो उनका एक पीस नहीं खेल रहा था। King into H seven, queen C two check, so bishop G six. तो एक टेम्पो के साथ एक बार फिर पीस बाहर आया। तो इस पूरे मैच में टेम्पो जो है उसका बहुत अच्छे से Viswanathan Anand जी ने इस्तेमाल किया है। बिशप डी थ्री एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पोजीशन पे जाके बिशप बैठ गया। Queen D four and now G five. ये भी बहुत ही करेज वाली मूव थी। आप देखिए कि किंग जो है उसको थोड़ा खतरे में डाला जा रहा है और पोजीशन को ओपन किया जा रहा है, लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी ये जो है दोनों पीसेस जो वाइट के हैं वो बंद पड़े हुए हैं। Okay, bishop D two, G four. अच्छा, जब तक ये पोजीशन थी तब तक लग रहा था कि ये तो ड्रॉ ही हो जाएगा, एक तो अपोजिट कलर बिशप है और एकदम से अभी इतना अटैक, इतना शायद रिस्क ना ले आनंद जी जी फोर वगैरह करने का, लेकिन आनंद जी ने यहाँ पे दो पॉन सेक किए और ये भी बताता है कि कितना अपने अभी भी उस स्तर का चेस वो कैसे खेल सकते हैं। तो जी फोर, एफ जी फोर और उसके बाद एफ थ्री भी पॉन सेक कर दिया। G into F three, rook into F three, एक पॉन वापस मिला, लेकिन पोजीशन जो है वो बहुत ही एक्टिव यहाँ पर Viswanathan Anand जी की हो गई। Bishop E three, so queen F seven, queen A seven आए तो यहाँ पे मार सकते थे, ऐसा भी खेल सकते थे जैसे queen into A seven, bishop A seven, rook F four, E six, take king F two, rook E four, rook E four, bishop E four, इस तरीके से भी खेला जा सकता था। किंग ई थ्री, और ये गेम यूजली ये ड्रॉ होता। तो आनंद जी ने यहाँ पे कौन सा वेरिएशन खेला, क्योंकि जीतना चाहते थे, किंग जी सिक्स। तो ये गेम जो था वो इस बात की गवाही दे रहा था कि वो कितना जीतने के लिए जो है वो डेस्परेट है, वो चाहते हैं कि यहाँ पर मैच होना चाहिए। और अभी देखिए रुक इंटू एफ वन का थ्रेट जो है वो लगा हुआ है। So queen A six, king H seven, queen A seven वापस अपोनेंट स्टॉप करने की कोशिश कर रहा है आपको रुक एफ वन जाने से। किंग जी एट, तो फाइनली उन्होंने मारा, king F seven, bishop C five, king E six, bishop G two, और ये पोजीशन भी ड्रॉ के आसपास चल रही थी। आनंद जी की होप थी सिर्फ ये पॉन।
Okay, so bishop B four and now rook C seven, H four, तो उन्होंने पॉन पुश करना शुरू कर दिया। C three, H five, C two, bishop D two. इस पोजीशन तक भी यही लग रहा था कि मैच ड्रॉ होगा, लेकिन उसके बाद वो डूडा पर लगातार प्रेशर जो है बनाते चले गए। जैसे रुक डी सेवन खेला, ओके, तो अभी रुक डी सेवन में सिंपल थ्रेट है, even bishop E four, rook E four और मार के रुक इंटू डी टू और पॉन रोकने के लिए जो है आपको नीचे जाएंगे तो रुक ई वन, मतलब समथिंग लाइक फॉर एग्जाम्पल कि अगर अपोनेंट ऐसा कुछ खेले तो बिशप ई फोर यहाँ पर आएगा, रुक ई फोर एंड चेक, और आप किंग को अभी कहीं पे भी जाइए जैसे समथिंग लाइक हेयर, तो अभी आप देखिए कि पॉन जो है वो बढ़ रहा है आगे। तो इसीलिए uh, यहाँ पर उनके अपोनेंट ने खेला यहाँ पर bishop C one, so bishop H seven, G five, तो रुक डी वन। अभी मारने में तो क्वीन है, तो अपोनेंट ने यहाँ पे उन वो बहुत प्रेशर में आ गए। एक्चुअली उनको किंग एफ टू खेलना चाहिए था डूडा को, लेकिन यही कमाल होता है जब आप किसी पे प्रेशर डालते हो लगातार। तो उसने जी सिक्स खेला और यहाँ पे वो भूल गए कि बी जी सिक्स के बाद वो एच जी सिक्स नहीं मार सकते। शायद उनको ऐसा लगा हो कि यहाँ पर पॉन उनका क्वीन बन जाएगा, लेकिन उनको समझ में आया कि यहाँ पर रुक मारने के बाद जो है ये पॉन जो है वो क्वीन नहीं बनेगा, क्योंकि ये यहाँ पर ये पीस यहाँ पर आ रहा है king. So king F two and then bishop H five, bishop B two. But इसके बाद विश्वनाथ आनंद जी ने ज़बरदस्त एंड किया। आप देखेंगे बिशप रुक जी वन, तो bishop F five, rook E one, so king D five, pawn दिया यहाँ पे वापस E six, bishop E six, rook की check, rook check, king D six, rook वापस, तो बिशप सी फोर। और इसके बाद देखिए क्या एंड होगा इसका गेम का, king C five, rook G five, bishop D five, rook G one, तो किंग बी सी फोर, और फाइनली रुक जी फोर पे king B three, rook B four पे किंग ए टू। और अभी देखिए कि बिशप बी थ्री का थ्रेट है, तो अपोनेंट ज़्यादा कुछ यहाँ पे कर नहीं सकते थे। किंग ई थ्री के बाद बिशप बी थ्री, उसके बाद बिशप भी मर रहा है और ये पॉन भी नहीं रुक रहा है, तो यहाँ पे जॉन डूडा ने रिज़ाइन कर दिया। तो ये जीत बेहद खास इसीलिए थी क्योंकि Viswanathan Anand जी ने इस पूरे गेम में जिस तरह की एक्टिविटी दिखाई, जिस तरह के रिस्क लिए बोर्ड के ऊपर, वो दिखाता है कि वो जीतने के लिए कितनी मेहनत बोर्ड पर कर रहे थे। और इस जीत के बाद भारतीय टीम के उत्साह में बहुत बढ़ोतरी हुई थी। तो दोस्तों जितने भी लोग अगर ये हमने देखते हैं चैट में कई बार लोग लिखने लगते हैं कि आनंद जी को अब खेलना नहीं चाहिए या ये या वो, उन्हें ये नहीं पता है कि इस एक अकेले इंसान ने भारतीय शतरंज का जो भार है वो कितनी सा, कितने साल अपने कंधों पे ढोया है और अकेले भारतीय टीम को कितनी उपलब्धियां दिलाई हैं। ऐसा कोई खिलाड़ी नहीं है जो उनसे इंस्पायर ना हुआ हो। तो आनंद जी का टीम में होना ही अपने एक आप में एक बड़ी बात थी। और मुझे लगता है कि भले थोड़ा सा उतना आपको लगे कि उतना योगदान ना हो, लेकिन मेरे हिसाब से जितना योगदान हर खिलाड़ी के था उससे ज़्यादा ही योगदान आनंद जी का था इस जीत में। क्योंकि हमने ये भी देखा इंटरव्यू में कि कैसे अलग अलग खिलाड़ियों को मैसेज कर रहे थे, उनको सपोर्ट कर रहे थे, उनको मोटिवेट कर रहे थे। और आनंद जी का बोलना, यकीन मानिए, हर खिलाड़ी के लिए एक सपना है कि वो उनसे बात कर पाए। तो इसीलिए Viswanathan Anand जी को सलाम, उनको बहुत बहुत सम्मान, और उम्मीद है कि वो यूं ही भारत के लिए खेलते रहेंगे और हमारा जो तिरंगा है यूं ही लहराता रहेगा। आप सभी को जो है दोस्तों भारत के शतरंज ओलंपियाड जीतने की बहुत बहुत बधाई और ये सीरीज़ हमारी जो है चलती रहेगी, अभी बहुत कुछ करना बाकी है। थैंक यू सो मच जुड़े रहने के लिए और अपने सुझाव मुझे ज़रूर भेजते रहें। अगर आप हमें सहयोग करना चाहते हैं तो आप मेंबर भी बन सकते हैं, साथ में नीचे दिए गए लिंक के माध्यम से भी आप हमें सहयोग कर सकते हैं। देखते रहिए ChessBase India. ChessBase India के लिए मैं niklesh jain, जय हिंद।
तो उम्मीद है आपको हमारे वीडियो पसंद आए होंगे। अपने सुझाव हमें जरूर दें और याद रखें शतरंज की हर छोटी बड़ी खबर के लिए जुड़े रहें ChessBase India चैनल से। जी हाँ, चाहे वो खिलाड़ियों के इंटरव्यू या फिर वो खेल का विश्लेषण, ChessBase India हमेशा आपके लिए खबरें लाएगा सबसे तेज, सबसे जल्दी। सब्सक्राइब करें Hindi ChessBase India चैनल को। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकॉन दबाना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि इसी से मिलेंगे आपको सारे नोटिफिकेशन। फेसबुक पर देख रहे हैं तो जरूर लाइक और शेयर करना ना भूलें।